समसकाए mcq practice का second part है तो चले शुरुवात करते हैं 10 class का ये वीडियो है तो राजासनम खलू एतत तो राजासनम तो इसका हमें विग्रह करना है ये समा से विग्रह करना है तो राजासनम का मिनिंग क्या लेते हैं तो राजा का आसन का के की शिष्टिया रहा है का के की तो रा राजासनम तो राजासनम ये हमरा अंसर बन जाता है बाकियों में क्या है राज्या तृतिया है राग्जी सब्तमी राजा प्रतमा है तो ये तो नहीं होगा क्योंकि ये शेष्टितत पुरुशे और इसमें शेष्टि भक्ति होनी चाहिए और मिनिंग भी सही होना चाहिए नेक्स्ट किम दोयो हो अपी एकमे वो प्रति वचनम तो प्रति वचनम का हमें समास करना है स्वरी प्रति वचनम ये समास है उसका हमें विग्रह करना है तो प्रति जब भी रहेगा तो समझ लेने अव्वे भावे और अविभाव में प्रति के साथ क्या होता है वो एक शब्द दो बार होता है तो वचनम वचन प्रति अभी ये तो गलत है क्योंकि वचनम में विवक्ति लगाई है वचन में नहीं है इसलिए वो गलत है वचनस से वचनस से वचन का वचन का तो इसका भी कोई सेंस नहीं बन रहा है तो ये भी गलत है ठीके क्योंकि ही प्रती के साथ हमेशा जित्यावी वक्ती होती है ठीके कभी-कभी हमें सब्तमें भी देखने को मिलती है मगर शष्टी कभी भी नहीं ठीके तो इसलिए थोड़ा सा तरह से मिलेंगे वचनम वचनम प्रती आपको इस तरह से भी विग्र मिल सकता है वो भी सही है ठीके ये उपर वाला जैसे कभ वाला था मगर यहाँ विवक्ती नहोंने करा हो गलत है तो वचनम वचनम प्रती ऐसा भी मिलेगा वचनम वचनम इती ऐसा भी मिल सकता है या फिर वचनम वचनम इतना भी मिल सकता है उससे कोई फरक ने पड़ेगा ठीक है? आपको ए बात जहां रखना है सरवता समरूपह कुटुंब उरुध्तांत तो कुटुंब उरुध्तांत में हमें विग्रह करना ये समा से उसका विग्रा करना है तो कुटुम्ब उरुत्तान्त का मतलब क्या होता है तो कुटुम्ब का उरुत्तान्त कुटुम्ब का कुटुम्ब मतलब फैमिली फैमिली का उरुत्तान्त उरुत्तान्त मतलब खबर जो भी है तो काके की आ रहा है मतलब शिष्टी है तो शिष्टी है तो कुटुमबस्यो तो कुटुमबस्य उरुत्तान तह तो ख यह अंसर उसका सही है तो आपको यही द्यान रखना है यहां क्या है कुटुमबस्य उरुत्तान तम दिया है उरुत्तान तह समास में वो पुलिंग शब्द है इसलिए उसका जो अंसर रहेगा वो भी पुलिंग में ही होना चाहिए ये तत्पुरुष समास के एक खासियत है इस बात को हमें ध्यान रखना है इसलिए कुटुमबस से उरुत्ता अंतहर यही अंसर सही है अपुरुष अयम मानवा अनाम सरस्वत्य अवतार हो सरस्वत्य अवतार हो तो इसका हमें विग्रा करना है तो विग्रा करते समय है पहले मिनिंग देख लेते सरस्वती का अवतार सरस्वती का काके की आ रहा है तो काके की तो सरस्वत्याहा सरस्वत्याहा अवतार ये नदी की तरह चलेगा शब्दा सरस्वती शब्दा है ठीक है इसलिए बाकी सब गलत है बाकियों में अलग-अलग भी बगती है काके के शेष्टी तो ये शेष्टी तत्पुरुश हुआ चत्रियकुलपितामहयोह सूर्यचंद्रयोहो इसका हमें समास करना है तो सूर्यचंद्रयोहो कौन सा समास है समास नहीं करना है इसका विग्रहा में करना है समास अल्रेडी है तो विग्रह करते समय सबसे पहले हम इसे देख लेते हैं कौन सा समास है तो ये द्वंद्र समास है क्यों क्यूंकि इसमें दो शप्त रिवचन ने शूर्य और चंद्र और शष्टी द्याद रखना श्ष्टी द्याद करते हैं या तो सप्तमी द्याद भी आप बोल सकते हो कोई फर्क नहीं पड़ता है ठीक है तो सूर्य चंद्रजों हो तो सूर्य और अभी और एक बात ध्य जाएने के तो सूरियस्ययययों च चंड्रसर, लेशार टके तो सूर्य का चंद्रशा घ्यूकई तो देख लेते हैं अभी यहां देगे सूर्ययय चंद्रह्य k यह गलत है क्यों किया शिश्टी है अभी यह सूर्यय प्रतमा यह है चंद्रह प्रतमा एंक ऊचन् सें रहें तो इसका आंसर सोऊरिय चंद्रका ृप कि तो उसके बार जो नेक्स ए है यह भी गलत है क्यूंकि इसमें क्या हो रहा यह चुन्डरयोह क्या ह और ज。 हौ्ड वचने अभी एक वच्छन और वच्छनि क्या हो जाएगा बहुवचन क्या हो जाएगा मंगर हमाराा अंसर चाहिए वच्छन चाहिए सूर्यो हो, चंद्रयो हो, अभी सूर्यो हो, ऐसा तो कोई शब्द होता ही नहीं, तो ये गलत ही है, तो आपको ये ध्यान रखना है next क्षेत्र कर्शनम करोतिस्म, तो क्षेत्र कर्शनम में हमें विग्रह करना है, तो मिनिंग क्या है, खेत की जुताई, खेत की काके की आ रहा है, मतलब शेश्टी भक्ति है, तो क्षेत्र स्यकर्शनम, क्षेत्र की जुताई बाकियों में अलग-अलग भी वक्ति है तो इसलिए ये दी मिनिंग समझ आ रहा है तो समास करना आसान हो जाता है विग्रह करना भी आसान हो जाता है सुरवेहे इमाम अवस्ताम दुरुष्टवा सुराधिपह इसका में समास करना है विग्रह करना है तो सुरा अधिपह तो सुर सुर मतलब देव अधिप मतलब राजा तो देवोका राजा तो देवोका राजा काके की तो यहाँ भी शष्टी विवक्ति है तो सुरा नाम अधिपह तो इसका यह लास्ट अंसर सही है बाकियों में अलग-अलग विवक्ती या किसी में विवक्ती नहीं तो गलत है उसके बाद है अस्मिन पुत्रे विशिष्य आत्मवेदनाम आत्मवेदनाम शुष्टी की एक्जामपल हमें ज़्यादा रिवाइस करने पड़ रहे हैं आत्मवेदनाम आत्मवेदना आत्मवेदना का मतलब क्या है तो आत्मा की वेदना काके की आ रहा है तो शुष्टी भक्ती तो सेय तो नहीं लगेगा क्योंकि आत्मन शब्द है नकारांत शब्द है आत्मन नकारांत है तो आत्मन हं वेदनाम इस तरह से अंसर सही है तो इसे थोड़ा सा याद करके रखे क्योंकि आत्मन शब्द है ऐसे शब्दों में काफी गडबड हो जाती है कन्फिजन हो जाता है कि आत्मस्य ऐसा हम सोच मगर वैसा नहीं है कि नेक्स्ट करके को सुरभी का वचन सुनकर देखू का का ड़्य ऑ रहा है। इकारांत शब्द है तो शुरुभे है। श्टी वक्ति शुर्भे नहीं का वचन सुनकर तो तो शेश्टी तत्पुरुस समास तो सुर्वी वचनम का विग्रह क्या हो गया सुर्वे हे वचनम नेक्स नव्यत्ति निर्बलह निर्बलह में हमें समास यह समास है इसका हमें विग्रह करना है तो इसका अंसर क्या है निर्गतं बलं यस्मात सह निर्गतं बलं यस्मात सह य उसका अंसर सही है निर्बलह देखिए अभी यहां हमें एक बात ध्यान रखने हैं यहां पुलिंग दिया है निर्बलह नहीं तो अविभाव समास में भी निर आता है और अविभा होता है मगर यह दिन निर्बलम होता नपुसक होता तब हम यहां क्या करते यहां अविभाव जिससे बल चला गया है जिसकी शक्ति चली गई है जिससे शक्ति बाहर निकल गई है ऐसा व्यक्ति उसे कहते है निर्बल कहते हम किसी को कहते है निर्बल है निर्बल मतलब उसमें कुछ नहीं है भी मतलब कोई ताकत नहीं है तो निर्बल हो ऐसा यह बहूरी समास है तो जैसा मिनिंग लेते वैसा उसका समास बन जाता है तिके हम यहां निर्वल से कोई ऐसे व्यक्तिकों टार्गेट कर रहे ह। न कि उस शब्द को इसलिए यहां बहुरी समास हो रहा है यह बात हमें ध्यान रखना है क्योंकि बहुरी समासर अभी भाव में मिनिंग की उपर ही काम है ज्यादा तर तो इस तरह से हमने इस पार्ट को भी समप्त कर लिया है धन्यवाद